हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम लोग Assam high school TET teacher का जो रिक्रूटमेंट होने जा रहा है, उन टेट टीचर का रिक्रूटमेंट होने के बाद उनको फर्स्ट महीने में ही कितना Salary मिलेगा और Salary को कैसे Calculate किया जाता है उसके बारे में डिटेल्स में हर एक पॉइंट को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो आप लोग देखिएगा ज़रूर और देख के अपना प्रिपरेशन में ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दीजिएगा, क्योंकि अभी बहुत कम टाइम हमारे पास है और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दीजिएगा ताकि एग्ज़ाम आपसे क्लियर हो पाए। तो चलिए आज का इस वीडियो को शुरू करते हैं। Friends, high school TET teacher जो होते हैं उनका Salary स्केल होता है 14,000 से लेके 60,500, ये हो गया आपका Salary स्केल। और साथ में यहाँ पर grade pay eight thousand seven hundred rupees grade pay रखा गया है। तो पहले यहाँ पर बेसिक, बेसिक कैसे Calculate किया जाता है। बेसिक फ्रेंड्स Salary स्केल जिस अमाउंट से शुरू होता है वो अमाउंट और ग्रेड पे का अमाउंट दोनों जोड़ के बेसिक बनता है। तो यहाँ पर Salary स्केल 14,000 से शुरू हुआ है और ग्रेड पे 8,700, तो दोनों अमाउंट को अगर हम लोग जोड़ेंगे तो यहाँ पर 22,700 रुपीस हो जाएगा आपका बेसिक। उसके बाद फ्रेंड्स बेसिक के साथ कुछ अलाउंसेस भी दिया जाता है। अलाउंसेस में फ्रेंड्स पहला अलाउंस है आपका DA, DA means dearness allowance, और अभी ये 53% चल रहा है। अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले 53,000 बढ़ा के किया गया है, पहले 50% था, अभी 53% हो गया है। आप लोग जब यहाँ पर आप लोगों को जब अपॉइंटमेंट मिलेगा तो जनवरी में फिर से यहाँ पर डीए दिया जाएगा, तो आप लोग मई में अपॉइंटमेंट आप लोगों को मिलेगा, तो उस टाइम में 53% नहीं होगा, वो फिर से 3% या 4% बढ़ेगा, तो ये 56% या 57% होने का चांस है। तो अभी फिलहाल जो डीए है 53% उसको लेके हम लोग Calculate करेंगे। तो डीए 53% दिया जाता है। अभी 53% किस अमाउंट का, जो बेसिक जो है, जो अमाउंट 22,700 बेसिक जो था उसका 53% डीए दिया जाता है। तो 22,700 का अगर हम लोग 53% करेंगे तो ये होगा 12,031 रुपीज़। तो डीए हो गया 12,031 रुपीज़। उसके बाद आपका HRA house rent allowance, और हाउस रेंट अलाउंस ये 7% दिया जाता है। हालांकि यहाँ पर टाउन एरिया में अगर आपका पोस्टिंग होता है तो उसके इसमें 8% हाउस रेंट अलाउंस दिया जाता है और रूरल एरिया के लिए 7% दिया जाता है। तो हाउस रेंट अलाउंस 7% दिया जाता है और 7% किसका, बेसिक अमाउंट का। तो बेसिक अमाउंट था आपका 22,700, तो 22,700 का अगर हम लोग 7% करेंगे तो ये होता है 1,589 रुपीज़। तो एच आर आई हो गया 1,589 रुपीज़।
उसके बाद friends medical allowance, medical allowance fixed six hundred rupees, हर महीने यहाँ पर six hundred rupees medical allowance आपको दिया जाएगा। तो यहाँ पर अभी हम लोग basic DA amount, HRA amount और मेडिकल अलाउंस सारे अमाउंट को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा आपका ग्रॉस Salary. तो gross salary twenty two thousand seven hundred plus twelve thousand thirty one rupees plus fifteen hundred eighty nine rupees plus six hundred, साढ़े अमाउंट को जोड़ेंगे तो thirty six thousand nine hundred twenty rupees यहाँ पर हो जाएगा आपका ग्रॉस Salary. अभी ये ग्रॉस Salary, ये जो अमाउंट है, ये अमाउंट आपको नहीं मिलेगा, इसमें कुछ डिडक्शंस किया जाता है। तो क्या क्या डिडक्शन किया जाता है एक एक करके देख लेते हैं। डिडक्शंस की अगर हम लोग बात करें तो फ्रेंड्स पहला डिडक्शंस होता है एनपीएस, मतलब नेशनल पेंशन स्कीम। और नेशनल पेंशन स्कीम के अंडर में टेन परसेंट डिडक्शन किया जाता है। अभी टेन परसेंट किस अमाउंट का? टेन परसेंट फ्रेंड्स बेसिक हमको मिला था twenty two thousand seven hundred और डीए मिला था ट्वेल्व थाउजेंड थर्टी वन। तो ये दोनों अमाउंट को जोड़ने के बाद जितना अमाउंट होगा उस अमाउंट का टेन परसेंट एनपीएस काटा जाता है। तो twenty two thousand seven hundred और ट्वेल्व थाउजेंड थर्टी वन रुपीज़ दोनों को जोड़ेंगे तो ये thirty four thousand seven hundred thirty one rupees होता है। तो इस अमाउंट का टेन परसेंट एनपीएस काटा जाएगा। तो एनपीएस इस अमाउंट का टेन परसेंट हम लोग जब, जब करेंगे तो ये होगा आपका three thousand four hundred seventy three rupees यहाँ पर एनपीएस के अंडर में आपका Salary से, ग्रॉस Salary से डिडक्शन किया जाएगा। उसके बाद जीआईएस, जीआईएस मतलब ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम। तो हाई स्कूल के अंडर में जो टेट टीचर है उनका टू हंड्रेड रुपीज़ जीआईएस काटा जाता है, ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम। ये फिक्स्ड अमाउंट है, ये हर महीने इतना अमाउंट आपका Salary से काटा जाएगा। उसके बाद पी टैक्स मतलब प्रोफेशनल टैक्स, और प्रोफेशनल टैक्स के अंडर में टू हंड्रेड एट रुपीज़ यहाँ पर हर महीना आपका Salary से, ग्रॉस Salary से डिडक्शन किया जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स लास्ट ईयर से ये एक नया स्कीम असम गवर्नमेंट ने शुरू किया है, M M L S A Y, मतलब मुख्यमंत्री लोक सेवक आरोग्य योजना। इस स्कीम के अंडर में यहाँ पर टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ यहाँ पर काटा जाता है, हर महीना यहाँ पर ये काटा जाएगा ये अमाउंट आपका ग्रॉस Salary से। और ये एक इंश्योरेंस स्कीम है, आपका पूरा फैमिली मतलब जित जो भी लोग आपका आपके ऊपर डिपेंडेंट है उन सारे लोगों के लिए यहाँ पर ये एक इंश्योरेंस स्कीम है, हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम। आपको कोई भी मेडिकल अगर आपका ट्रीटमेंट होता है तो ये आप क्लेम कर सकते हैं, उसके बाद कुछ अमाउंट यहाँ पर आपको मिलने का चांस है। तो इस स्कीम के अंडर में यहाँ पर आपका अमाउंट हर महीना two hundred twenty five rupees आपका ग्रॉस सैलरी से ये अमाउंट काटा जाता है। तो कुल मिला के यहाँ पर अभी N P S, G I S, P tax और M M L S A Y ये चारों अमाउंट को जोड़ेंगे तो टोटल डिडक्शन अगर हम लोग Calculate करेंगे तो ये टोटल डिडक्शन होता है आपका four thousand one hundred six rupees. तो टोटल डिडक्शन हो गया आपका four thousand one hundred six rupees. अभी ये नेट Salary, तो नेट Salary जैसे कि हम लोगों ने ग्रॉस Salary Calculate किया था, तो ग्रॉस Salary जितना अमाउंट है उस अमाउंट से जब हम लोग डिडक्शन, सारे डिडक्शन को जोड़ने के बाद कितना होता है four thousand one hundred six rupees. तो ग्रॉस Salary से नेट Salary मिलने के लिए ग्रॉस Salary से जब हम लोग सारे डिडक्शन को जोड़ने के बाद जो four thousand one hundred six rupees हुआ है उसको माइनस करेंगे तो नेट Salary होता है आपका thirty two thousand eight hundred fourteen rupees. That means first महीने जब आप लोग ज्वाइन करेंगे तो फर्स्ट महीने आपको salary thirty two thousand eight hundred fourteen rupees मिलेगा। हालांकि यहाँ पर फ्रेंड्स डीए अभी 53% चल रहा है। आप जब आप जब आप यहाँ पर ज्वाइनिंग करेंगे उस टाइम में जी डीए बढ़ेगा तो ये एट हंड्रेड फोर्टीन रुपीज़ से बढ़ के thirty two thousand eight hundred fourteen rupees से बढ़ के ये 33,000 होने का चांस है। तो फिलहाल डीए का जो परसेंटेज चल रहा है उस हिसाब से मैं ये Calculate करके मैंने दिया है। अभी यहाँ पर आप जब आपको आपका पोस्टिंग होगा उस केस में जब डीए बढ़ेगा तो अकॉर्डिंगली आप Calculate कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से Salary को Calculate किया जाता है। मेरे ख्याल से हर एक पॉइंट आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आया होगा। Thank you friends for watching this video.